Hello and welcome guys. तो आज की हमारी जो वीडियो रहने वाली है वो है साइंस physics सब्जेक्ट पे, जिसमें हम बात करेंगे SI units of physical quantities के बारे में। तो physics का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है SI units of physical quantities, जिसके रिगार्डिंग कम से कम एक क्वेश्चन हमें किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो में आज हम यही टॉपिक कवर करेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है गाइस, पूरी देखिए। चलिए बढ़ते हैं आगे।
Hey guys, welcome to the channel Tricks and Click Studies. Video देखने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। धन्यवाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि SI units एक्चुअली होते क्या हैं। तो SI units को बोला जाता है स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट्स, ठीक। और इनकी इम्पॉर्टेंस क्या है कि जैसे हम अगर वेट की बात करें तो हम मेज़र करते हैं वेट को किलोग्राम में, लेकिन समवेयर अदर कंट्रीज़ में यो जो वेट है उसको मेज़र किया जाता है पाउंड में। अब पाउंड और किलोग्राम की जो वैल्यू है वो डिफरेंट डिफरेंट है। मींस किलोग्राम और पाउंड की जो वैल्यू सेम नहीं रहेगी, जो पाउंड है उसकी वैल्यू थोड़ी छोटी होती है एज़ कंपेयर टू किलोग्राम। लेकिन जब हम बात करते हैं SI units की तो it means we are talking about the same unit. Mean अब तब उस केस में हम वेट को किलोग्राम में ही मेज़र करेंगे, पाउंड में नहीं करेंगे। चाहे हम उसको अपनी कंट्री में मेज़र कर रहे हैं, चाहे हम उसको अमेरिका में कर रहे हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया में कर रहे हैं, दैट डजेंट मैटर। तो that is the importance of SI units. इसीलिए हम SI units को ज़्यादा पढ़ते हैं और ये इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन है वर्क के SI units क्या होते हैं। तो अगर बात की जाए वर्क की, तो वर्क क्या होता है? काम करना। अब काम, वर्क और एनर्जी दोनों one and the same thing है, क्योंकि एनर्जी क्या होती है? Capacity to do work. तो इस एक क्वेश्चन से हम दो क्वांटिटीज़ के यूनिट्स को याद कर सकते हैं कि जो वर्क होता है और एनर्जी होती है, दोनों के जो यूनिट्स हैं वो हमेशा सेम होते हैं। This you have to remember. अगर वर्क की बेसिकली वैसे बात करें तो work is equal to force into distance हम बोल सकते हैं। मीन्स अगर हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, उस पर आप फोर्स लगाते हो, वो कुछ डिस्टेंस मूव करता है, तो that will be work. It means आपने वहाँ पे वर्क कर दिया, कुछ काम किया है। अगर हम बात करें वर्क के SI units की, तो वर्क के जो SI units होते हैं वो होते हैं जाउल। इट मीन्स ऑप्शन जो सी है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और जाउल को हम डिनोट करते हैं कैपिटल जे से, ये भी आपने याद रखना है। Moving on to next question, intensity of flame के SI units क्या होते हैं। अब फ्लेम क्या होती है? एज यू नो फ्लेम को हम बोल सकते हैं आग। उस इंटेंसिटी का मतलब है कि उस आग में से जो लाइट की टोटल अमाउंट ऑफ लाइट कितनी हमें मिल रही है उसको बोलेंगे इंटेंसिटी। तो इंटेंसिटी के जो SI units होंगे वो होते हैं कैंडेला। मीन्स ऑप्शन जो ए है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और कैंडेला को अगर हम देखें किससे डिनोट किया जाता है तो इसको हम डिनोट करते हैं सिंपली सी और डी से। Moving on to next question, current के SI units क्या होते हैं। अब करंट क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई मान लो वायर है, कंडक्टिंग वायर है जिसमें से करंट पास किया जा सकता है, तो उसमें total charge per unit time कितना फ्लो कर रहा है उसको हम बोलेंगे करंट। करंट को हम डिनोट करते हैं आई से, एंड I होता है क्यू बाय टी के बराबर। Q is charge here, T is time. So Charge per unit time in a conducting wire is called current. और करंट के जो SI UNITS होंगे वो होते हैं एम्पियर। तो इट मीन्स ऑप्शन जो बी है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, और एम्पियर को हम डिनोट कर सकते हैं कैपिटल ए से। इसी के साथ we are moving on to next question, angle के SI UNITS क्या होते हैं। अब एंगल क्या है, मान लो कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे है और, और ओरिजिन से अगर इसकी पोजीशन देखें तो ये बनेगी, ठीक है, इसको मान लिया हमने ए, और आफ्टर सम टाइम वो ऑब्जेक्ट की पोजीशन है वो यहाँ पे चला जाता है। तो अगर हम ओरिजिन से इसकी पोजीशन देखेंगे तो अब हमारे पास ये बनेगी, इसको हमने मान लिया बी। तो ये टाइम टी में उसने जितना एक सर्कुलर पाथ में कवर, एरिया डिस्टेंस कवर किया है, अगर यहाँ से हम उसको देखेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास थीटा एंगल। अगर ये जो डिस्टेंस है दिस इज आर, और जो लेंथ ऑफ आर्क है वो एल है, तो वो बन जाएगा हमारे पास एंगल, और एंगल को हम डिनोट करते हैं theta is equal to L by R के साथ। अब अगर एंगल के SI UNITS की बात करें तो एंगल के SI UNITS होते हैं रेडियन गाइस। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही उत्तर हो जाएगा, और रेडियन को हम डिनोट कर सकते हैं सिंपली आर ए डी से। Moving on to next question, solid angle के SI UNITS क्या होते हैं। अब सॉलिड एंगल का, सॉलिड एंगल और एंगल में क्या डिफरेंस है कि जब हम एंगल किसी कॉर्नर से देखते हैं किसी ऑब्जेक्ट का, तो उसको हम बोल देते हैं कि ये जो हमारे पास चार डिफरेंट डिफरेंट कॉर्नर से, एक कॉर्नर से एंगल बन, मान लो यहाँ पे कोई बॉक्स है और बॉक्स के चारों जो कॉर्नर होंगे उनसे जो एंगल बन रहा होगा इस कॉर्नर के साथ, उसको हम बोलेंगे सॉलिड एंगल। और सॉलिड एंगल के जो SI UNITS हैं वो होते हैं स्टेरेडियन। तो ये भी आपने याद रखना है कि there is a difference between angle and solid angle. और स्टेरेडियन को हम डिनोट कर सकते हैं एस आर से। Simply moving on to next question guys, और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं because this video contains a very important and useful information for your competition examination. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो है फोर्स के SI UNITS क्या होंगे। तो अगर हम बात करें फोर्स की, फोर्स क्या होती है, मान लो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे कोई पर्सन खड़ा है, अगर आप उसको पुश कर रहे हो या अपनी तरफ पुल कर रहे हो तो मीन्स वहाँ पे हम उस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगा रहे हैं। तो अगर फोर्स के SI UNITS की बात करें तो फोर्स के SI UNITS होते हैं न्यूटन, मीन्स ऑप्शन जो सी है वो सही उत्तर हो जाएगा। और ये न्यूटन फोर्स के SI UNITS का नाम पड़ा है, ये पड़ा है सर इसाक न्यूटन के नाम पे, और न्यूटन को हम डिनोट कर सकते हैं कैपिटल एन से। इतना आपने याद रखना है। Moving on to next question, frequency के SI UNITS क्या होते हैं। अब मान लो कोई ऑब्जेक्ट है हमारे पास, वो किसी एक्सिस ऑफ रोटेशन के अराउंड चक्कर लगा रहा है, तो उसके स्टार्टिंग पॉइंट से अगर मान लो यहाँ से शुरू करते हैं हम, तो पर सेकंड में वो ऑब्जेक्ट कितने चक्कर लगाता है इस एक्सिस के अराउंड, उसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। और फ्रीक्वेंसी के जो SI UNITS होते हैं वो होते हैं हर्ट्ज, मीन्स ऑप्शन जो सी है वो सही उत्तर हो जाएगा, और इसको हम डिनोट करेंगे एच जेड से। तो you can see here the SI units of frequency is hertz. और फ्रीक्वेंसी को हम बेसिकली मैथमेटिकली लिखें तो number of rotations per unit time, उसको हम बोल देंगे फ्रीक्वेंसी।
इसी के साथ we are moving on to next question, moment of inertia के SI units क्या होते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया को डिनोट किया जाता है आई से, जो कि होता है एम इंटू आर स्क्वायर। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया बेसिकली है क्या, जो मास रोल प्ले करता है लीनियर मोशन में, same role moment of inertia play करता है when we talk about rotational motion. इतना आपने याद रखना है। अब किसी भी क्वांटिटी के जो यूनिट्स हैं वो हमेशा उसके फॉर्मूले से इजीली फाइंड आउट किए जा सकते हैं। मींस अगर आपको किसी क्वांटिटी का भी फॉर्मूला याद है देन यूनिट्स फाइंड आउट करना is not a tough task, it's a very simple thing. तो here we can see I is equal to M R square होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, एम है मास जिसके यूनिट्स होते हैं किलोग्राम, आर है डिस्टेंस जो होता है मीटर, तो आर स्क्वायर है तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो here you can see in the options that जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के ऐसे यूनिट्स होंगे, means option A kilogram metre square will be the right answer of this question. Means option A जो है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसी के साथ guys moving on to next question, question number 9 is moment के एस, मोमेंटम के SI Units क्या होंगे। अब जो मोमेंटम है उसको हम डिनोट करते हैं पी से। मोमेंटम एक्चुअली होता क्या है, जब कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा हो then it will have some momentum. Momentum किसकी वजह से होता है, obviously mass of the body and velocity. अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है देन मोमेंटम की वैल्यू हमेशा जीरो होगी, this you have to remember. ठीक, तो मोमेंटम को डिनोट किया जाता है पी से and mathematically it is represented as product of mass of the body and its velocity. तो अब अगेन फॉर्मूले से हम यूनिट्स फाइंड आउट कर सकते हैं। मास के यूनिट होते हैं किलोग्राम, वेलोसिटी के यूनिट होते हैं मीटर पर सेकंड। तो here you can see in the options कि ऑप्शन जो सी है वो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। It means option C will be the right answer of this question. तो मोमेंटम के जो SI Units हैं वो हैं kilogram metre per second. Moving on to next question, question number 10 है इंपल्स के SI Units क्या होते हैं। तो इंपल्स की अगर हम बात करें, मान लीजिए अगर हम किसी बॉडी पे फोर्स लगाते हैं और कितने टाइम के लिए लगाते हैं तो वो फोर्स उस बॉडी पे कितना इम्पैक्ट डालती है, कितनी, अ, उस बॉडी पे कितना असर होता है उस फोर्स का, उसको हम बोलते हैं बेसिकली इंपल्स। अगर हम इंपल्स को आई से डिनोट करें तो impulse is equal to force into time होता है। अब अगेन जो फोर्स के यूनिट्स हैं न्यूटन टाइम के होते हैं सेकंड। तो अगेन यू कैन सी कि फॉर्मूले से we can find units very very easily. तो अगेन ऑप्शन जो ए है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। It means newton second are the SI units of impulse. चलिए गाइस इसी के साथ हम चल रहे हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 11 इस टेम्परेचर के SI Units क्या होते हैं। अगर बात करें टेम्परेचर की तो टेम्परेचर के आपने सेल्सियस यूनिट्स भी देखे हैं, फ़ारेनहाइट भी देखे हैं, केल्विन भी देखे हैं, लेकिन अगर हम SI Units की बात करते हैं तो टेम्परेचर के जो SI Units होंगे वो हमेशा होते हैं केल्विन। तो this you have to remember, means के से हम इसको डिनोट करते हैं और टेम्परेचर के SI Units होंगे केल्विन। मींस ऑप्शन सी जो है that will be the right answer of this question. Moving on to next question, power के SI Units क्या होते हैं। अब पावर जो है, पावर को हम डिनोट करते हैं power is equal to work upon time. Means time के साथ किसी ऑब्जेक्ट की कार्य करने की क्षमता कैसे चेंज हो रही है उसको हम बोलेंगे पावर। लेकिन अगर पावर की SI Units की बात करें तो उसको बेसिकली हम एक नाम से डिनोट करते हैं अगेन, वो है वॉट।
ठीक है जी, मीन्स ऑप्शन ए जो है that will be the right answer of this question. Moving on to next question, question number 13 is surface tension के SI UNITS क्या होते हैं। अब सरफेस टेंशन क्या होती है, मान लीजिए हमारे पास ये एक पानी की, पानी की अगर हम ड्रॉप रखते हैं तो ये बन जाएगी। अब ये जो पानी की ड्रॉप है, मैं इसको दोबारा ड्रॉ करता हूँ नीचे से ऊपर की तरफ, तो ये हमेशा सर्कुलर शेप ले लेती है। क्यों लेती है? बिकॉज जो पानी का आउटर सरफेस है उस पर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हमेशा एक दूसरे को खींच के रखते हैं। ठीक है, हमेशा मॉलिक्यूल्स के सरफेस में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो कि एक दूसरे को खींचे हुए हैं, जिसकी वजह से, आ, जो वाटर का आउटर सरफेस है उस पर एक मेम्ब्रेन बन जाती है, थिन मेम्ब्रेन। तो इट मीन्स जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं उनमें जो सरफेस के मॉलिक्यूल्स हैं उनमें एक टेंशन प्रोड्यूस हो रही है, फोर्स प्रोड्यूस हो रही है। सिंपली हम उसको बोल रहे हैं सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन एक्चुअली होती क्या है, ये होती है फोर्स पर यूनिट लेंथ। तो सरफेस टेंशन, अ, टी से अगर हम इसको डिनोट करते हैं तो it will be force per unit length. Means water की पर यूनिट लेंथ में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है that will be simply surface tension. तो फोर्स के अगेन SI UNITS होंगे न्यूटन, लेंथ के होंगे मीटर, तो न्यूटन मीटर माइनस वन, और we can say newton per metre will be the SI units of surface tension. Again I am telling you कि अगर आपको फॉर्मूला पता है then you can find units और as well as dimension formula easily. तो ऑप्शन जो बी है इस केस में that will be the right answer of this question. Moving on to next question, again I am telling you guys, अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। विस्कोसिटी के SI UNITS क्या है? विस्कोसिटी होती है गाढ़ापन, किसी लिक्विड का गाढ़ापन। विस्कोसिटी का अगर मैं फॉर्मूला आपको बताऊं तो इसका एक ये फॉर्मूला हो सकता है जिसमें F is equal to six pi eta R B, but आपको इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम विस्कोसिटी फाइंड आउट कर सकते हैं, विस्कोसिटी को ईटा से डिनोट करते हैं। तो यहीं यहाँ से भी इस फॉर्मूले से भी, अ, विस्कोसिटी के यूनिट्स आ सकते हैं। ईटा बन जाएगा F over six pi R B. R है यहाँ पे डिस्टेंस, वी है वेलोसिटी, सिक्स पाई के कोई यूनिट्स होंगे नहीं, एफ के हो जाएंगे न्यूटन। तो यूनिट जो यूनिट्स बनेंगे विस्कोसिटी के वो होंगे newton metre minus two second, यानी कि newton per metre square second, यानी कि ऑप्शन जो बी है that will be the right answer of this question. I am sorry, यहाँ पे दोनों ऑप्शन सेम लग रहे हैं, तो ऑप्शन बी और सी दोनों राइट आंसर होंगे इस क्वेश्चन के। गलती से ये टाइप हो गए दोनों सेम ऑप्शंस। तो इस क्वेश्चन में दोनों ऑप्शन सही हो रहे हैं। तो विस्कोसिटी के यूनिट्स होते हैं newton per metre square into second. Moving on to next question, question number 15 is specific heat capacity के SI UNITS क्या होंगे। अब स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है amount of heat required to raise the temperature of substance per, per mass per kilogram per kelvin. So, uh, जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो जाएगी, इट मीन्स कितनी हीट हमें चाहिए पर किलोग्राम मास किसी सब्सटेंस को उसका टेम्परेचर रेज करने के लिए एक केल्विन से। तो joule per kilogram per kelvin will be the right answer of this question. तो ऑप्शन जो सी है, as we can see, C option जो है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगेन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है the amount of heat required to raise the temperature of per kilogram of a substance with one degree Celsius या वन केल्विन बोल सकते हैं हम, यानी कि एक केल्विन टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए वन किलोग्राम ऑफ किसी सब्सटेंस का उसमें हमें कितनी हीट की रिक्वायरमेंट होगी, that will be the specific heat capacity. So simply इसके यूनिट्स हो जाएंगे जूल पर किलोग्राम पर केल्विन हो जाएंगे। Moving on to next question, question number sixteen is electric charge के SI Units क्या होते हैं। अब बात करें अगर इलेक्ट्रिक चार्ज की, तो इलेक्ट्रिक चार्ज हमने पीछे पढ़ा था, current is equal to Q, Q by T होता है। ये जो यहाँ पे क्यू है that is the electric charge. तो इलेक्ट्रिक चार्ज के यूनिट्स होते हैं वो होते हैं कूलम। ये भी कूलम के नाम के पड़े हैं जो कि ये फिजिसिस्ट थे, तो कूलम के नाम पे ही इलेक्ट्रिक चार्ज के यूनिट्स हैं जो कि होते हैं कूलम। तो ऑप्शन ए जो है वो सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। कूलम को हम सी से डिनोट कर सकते हैं। Moving on to next question, question number seventeen, wavelength के SI Units क्या होते हैं। अब वेवलेंथ क्या होती है, जब कोई वेव ऐसे ट्रेवल करती है तो उसके ये जो ऊपर वाले पार्ट्स हैं इनको बोला जाता है क्रेस्ट, नीचे वाले पार्ट को बोला जाता है ट्रफ। तो दो कॉन्जिक्यूटिव क्रेस्ट और दो कॉन्जिक्यूटिव ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस होगा किसी वेव का उसको बोलते हैं वेवलेंथ। अब जो वेवलेंथ के SI Units हैं वो होते हैं जी एमस्ट्रॉन्ग, एमस्ट्रॉन्ग। तो ये हो जाएगा हमारा सही उत्तर इस क्वेश्चन का। इसी के साथ we are moving on to next question, question number eighteen is magnetic flux के SI Units क्या होते हैं। अब magnetic Flux होता है कि किसी मान लो एक पर्टिकुलर यूनिट एरिया में कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही हैं उसको हम बोल देते हैं magnetic Flux. तो magnetic Flux जो है उसकी जो SI Units होते हैं वो होते हैं वेबर। मीन्स ऑप्शन ए जो है that will be the right answer of this question. Weber को हम डिनोट करते हैं डब्ल्यू बी से भी। Moving on to next question of this video that is magnetic induction के SI Units क्या होते हैं। अब अगर बात करें मैग्नेटिक इंडक्शन की तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो मैग्नेटिक इंडक्शन का कोई ऑप्शन सही नहीं है। एक्चुअली मैग्नेटिक इंडक्शन के यूनिट्स होता है, SI Units होते हैं वो होते हैं टेस्ला, जिसको हम टी से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही होगा that will be tesla T. अगर यहाँ पे अगर मैग्नेटिक की जगह हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक इंडक्शन की, इलेक्ट्रिकल इंडक्शन या इलेक्ट्रिक इंडक्शन की, तो उसके जो यूनिट्स होंगे SI Units वो होंगे ऑप्शन बी यानी कि हेनरी। तो ये आपने यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं रखनी है। मैग्नेटिक इंडक्शन के SI Units होते हैं टेस्ला और इलेक्ट्रिकल इंडक्शन के SI Units होते हैं हेनरी। तो इसको कंफ्यूजन दूर कर लेनी है और सही ऑप्शन आपने याद रखने हैं। इसी बहाने आपका एक और क्वेश्चन आपको याद हो गया, आपको देखने को मिला। तो इसी के साथ guys we are on the last question of this video which is potential difference के SI Units क्या होते हैं। अगर जैसे हमने पीछे बात की थी कि कोई इलेक्ट्रिकल वायर है उसमें करंट फ्लो कर रहा है, चार्ज फ्लो कर रहा है। अब चार्ज तभी फ्लो करता है जब पोटेंशियल डिफरेंस होगा, मींस एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव चार्ज, तभी जो इलेक्ट्रॉन्स हैं पॉजिटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो इसी को बोला जाता है पोटेंशियल डिफरेंस।
तो पोटेंशियल डिफरेंस के जो SI Units होते हैं, ये आपने आई होप कि सुने होंगे, उसको बोला जाता है वोल्ट, ठीक है, और इसको डिनोट किया जाता है वी से। तो ये थी गाइस आज की हमारी वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो please you know the drill what you have to do. And, uh, till next video, study hard, be safe, be healthy. Thank you very much.